युआन फरांडो के बर्डे के एक दिन बाद रिपोर्ट से आती है कि मोहन बगान ने युआन फरांडो को साक कर दिया मतलब I was to be very honest shocked इतनी जल्दी इस बंदे को हमने साक क्यों कर दिया पांच मांचेस में पांच वेंस थी यार मतलब record break किया था बंदे ने आप समझ सकते हो कि जो quality है of मोहन बगान उनको ये mediocrity accepted नहीं थी they wanted to be ruthless जिन teams के गेंस वो खेले हैं मुंबई हो केरला हो जिनके अगेंस वो loss लिये हैं गुआ के गेंस उनकी एक bashing थी they did not want to lose अगेंस दोस clubs and कहीं न कहीं मोहन बगान के owners को चाहिए था यार की वो अपनी value बना के रखे and Yuan Ferrando से शायद वो चीज़े हो नहीं पारती but I have got nothing but utmost respect for the manager because I believe कि भाई वो top manager है he was going through a bad time players weren't available for him उस बंदे नहीं बात बोली भी है and आता कौन है उनकी जगाँ पे पिछला जो manager था Antonio Habas is coming back at Mohan Bagan तो is it going to be a good thing? मतलब क्या Habas यहाँ पे Mohan Bagan का season safe कर पाएंगे की नहीं यह तो आप मुझे comment section में ही बताओगे guys